Good morning dear student, this is Wednesday 19 August 2020। तो आज हम class 9th की वर्कशीट नंबर 20 सॉल्व करने वाले हैं। सब्जेक्ट है हमारा साइंस और इसे हम Hindi Medium में करने वाले हैं। इंग्लिश मीडियम में भी मैंने पढ़ाया है, Hindi Medium में भी हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना नाम फिल करना है, यहाँ पे आपको अपनी क्लास टीचर का नाम फिल करना है। सबसे पहले हम वैसे ही चैप्टर को पढ़ेंगे, जो कंटेंट है उसको पढ़ेंगे, समझेंगे, उसके बाद जो क्वेश्चन दिए हैं उसको सॉल्व भी करेंगे, उसका आंसर भी लिखेंगे। तो आइए देखते हैं आज हमें क्या पढ़ना है। जीवन की मौलिक इकाई, हमारा जो जीवन है इसकी मौलिक इकाई क्या है उसको पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे जो आपको इमेज में दिखाया है ये जिज्ञासा दीदी है और ये ज्ञान भैया हैं। तो ज्ञान भैया कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हैं, चलिए देखते हैं, समझते हैं किस तरह से ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो ये ज्ञान भैया जिज्ञासा से पूछते हैं, जिज्ञासा दीदी, हमने जाना कि कोशिका जीवन की मूलभूत क्रियात्मक इकाई होती है, लेकिन ये जीवन क्रियाएं क्या हैं और एक कोशिका इसे कैसे कर पाती है? तो ये पूछता है कि हमें ये तो पता है कि जीवन की मूलभूत इकाई क्या है, कोशिका है, सेल है, ठीक है, जो एक कोशिका है उसी से हमारी पूरी क्रियाएं होती हैं, लेकिन जीवन की क्रियाएं क्या हैं? जैसे आप पूछते हो अपने दीदी से भैया से, वैसे ये पूछ रहा है। आपको पता है कि जैसे एक ईंट से, एक एक ईंट से घर बनता है, वैसे ही हमारी जो कोशिकाएं हैं, एक एक कोशिकाओं से ही हमारा शरीर बना हुआ है। तो वो पूछना चाहता है कि जीवन क्रियाएं क्या हैं। अब जिज्ञासा दीदी बोलती हैं, ज्ञान जैसे कि तुम जानते हो कि किसी भी जीव के कुछ विशिष्ट, कुछ विच-, कुछ विशिष्ट लक्षण होते हैं, जैसे कि जैसे कि आप देखते हैं क्या होता है, वृद्धि, उत्सर्जन, भोजन करना, ठीक है, सांस लेना इत्यादि। तो ये सब क्या है, कोई जीव है, जो भी जीव है यानी जीवात्मा है जिसमें जान है, लिविंग है, उसमें ये चीज़ें होती हैं। वो चीज़ें क्या हैं, उत्सर्जन, सबसे पहले वृद्धि यानी कि ग्रोथ। आप देखते हैं आप बढ़ रहे हैं, जो पेड़ पौधे हैं वो भी क्या होते हैं, जीव होते हैं, वो भी बढ़ते हैं, जानवर भी बढ़ते हैं। उत्सर्जन यानी कि जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसका उत्सर्जन भी कहते हैं, जैसे कि आप सांस छोड़ते हैं, पसीना आता है, ठीक है, पेशाब, ये सारे क्या होते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, उत्सर्जित करते हैं आप। इसके अलावा क्या होता है, भोजन, भोजन की आवश्यकता होती है, सांस लेते हैं, छोड़ते हैं। तो ये सारी जो क्रियाएं करते हैं ये क्या होती है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी कि जो जीव होता है वो ये सारी आवश्यक क्रियाएं करता है। ये सभी आवश्यक क्रियाएं जीवन क्रियाएं कहलाती हैं। मतलब जितनी भी ये आवश्यक क्रियाएं हैं जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरत होती है, ये क्या कहलाती हैं, जीवन क्रियाएं, जो प्रत्येक कोशिका में पदार्थ के आदान प्रदान से उत्पन्न होती हैं। और ये किस प्रकार से ये क्रियाएं होती हैं, ये कोशिकाओं में चीज़ों के आदान प्रदान, यानी जो हमारी कोशिका होती है छोटी-छोटी, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं और उसमें क्या होता है, चीज़ों का आदान प्रदान होता है। अब वो कैसे होता है वो देखेंगे। प्रत्येक कोशिका के कुछ विशिष्ट घटक होते हैं जिन्हें कोशिकांग कहते हैं। तो वो कहती है कि हर कोशिका के अंदर कुछ खास घटक होते हैं जिसे कोशिकांग कहते हैं। यानी जो एक कोशिका है उसके अंदर भी कुछ चीज़ें होती हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, कोशिकांग कहते हैं। और हर कोशिकांग एक विशिष्ट कार्य करता है, सबका एक अपना अलग कार्य होता है। जैसे आप क्लास में देखते हैं कोई बच्चा स्पोर्ट्स में होता है, ठीक है, कोई रीडिंग करने में अच्छा होता है, कोई प्ले करने में अच्छा होता है, कोई क्लास को मॉनिटाई मॉनिटर करता है, ठीक है। तो सबके अलग अलग गुण होते हैं। इसी तरह हमारी जो कोशिका होती है उसमें सबके अलग अलग गुण होते हैं और वो अलग अलग कार्य करते हैं। प्रत्येक कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक, कोशिका द्रव्य होता है। अब वो बोल रही है कि सेल के अंदर यानी कोशिका के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। कोशिका में प्लाज्मा होता है, झिल्ली केंद्रक होता है और कोशिका द्रव्य। यानी एक तो इसके बीच में केंद्र होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, केंद्र। इसके अलावा क्या होता है, प्लाज्मा झिल्ली होती है। प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है, एक बाहर की ओर परत होती है, यानी जो इसको प्रोटेक्ट करती है उसे हम क्या बोलते हैं, झिल्ली। और इसके अलावा एक द्रव्य होता है यानी कि एक लिक्विड होता है, ठीक है, एक तरल पदार्थ होता है जो सेल के अंदर भरा होता है। वो क्यों भरा होता है, आपको पता है कोई तरल पदार्थ होगा तो उसमें चीज़ें आसानी से एक जगह से दूसरी जगह बह के जा सकती हैं और क्रियाएं कर सकती हैं। तो ये उसने समझाया कि ये ये सारी चीज़ें होती हैं। अब जब इतना बताया तो बच्चों के अंदर और जिज्ञासा होती है। अब वो पूछता है दीदी ये प्लाज्मा या कोशिका झिल्ली क्या होती है और इसका कोशिका में क्या कार्य होता है। कि कोशिका के अंदर जो आपने बताया कि झिल्ली होती है तो ये झिल्ली क्या होती है और इसका क्या कार्य होता है। मैंने भी आपको बताया कि प्लाज्मा या प्लाज्मा या इसकी जो झिल्ली होती है वो क्या होती है, सेल के सबसे जो बाहरी कोट होता है उसको झिल्ली कहते हैं। जैसे आप बादाम खाते हो, बादाम के ऊपर बाहर कवर होती है, वैसे ही हर कोशिका के ऊपर बाहर ये कवर होती है जिसको झिल्ली कहते हैं, प्लाज्मा कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, गार्ड करता है, प्रोटेक्ट करता है। तो उसी तरीके से इसने बताया कि ये इसको क्या करता है, कवर करता है। अब ये समझाएगी कि क्या होता है। ज्ञान, यह कोशिका की सबसे बाहरी परत है जो केवल जरूरी पदार्थ को कोशिका के अंदर और बाहर जाने देती है। मतलब ये जो झिल्ली है ये क्या काम करती है, ये गार्ड का काम करती है। जैसे गार्ड स्कूल में होते हैं, केवल उन्हीं लोगों को जाने देते हैं जिनके लिए परमिशन होती है, वैसे ही ये झिल्ली क्या करती है, विशेष पदार्थों को ही अंदर जाने देती है सेल में और विशेष पदार्थों को ही बाहर आने देती है। और वो पदार्थ कौन से होते हैं, कोशिका के अंदर या बाहर जाने देती है, इसे वर्णात्मक परामय झिल्ली भी कहते हैं, ठीक है। तो ये इसका एक और नाम है। और इसमें ये कहा है कि कौन से पदार्थ होते हैं, ज़रूरी पदार्थ होते हैं, जैसे O two, C O two, पोषक तत्व और जल इत्यादि, यानी कि ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, पोषक तत्व और जल, ये ऐसी चीज़ें हैं जिनको वो आने और बाहर जाने देती है, इसीलिए इसे वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहा जाता है। तो कई बार पूछा जाता है पारगम्य झिल्ली किसे कहते हैं, तो आप बता सकते हैं, ठीक है। पार्सल प्रक्रिया के कोशिका के अंदर और बाहर जाते हैं पदार्थों आदि इसके अलावा अब आपको यहाँ पे वो समझा रही है कि विसरण किसे कहते हैं। विसरण किसे कहते हैं वो देखते हैं। पदार्थ की गति ज़्यादा सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जाती है तो उसे विसरण कहते हैं। विसरण क्या होता है कि ज़्यादा सांद्रता से कम सांद्रता की ओर पदार्थ का जाना। सांद्रता क्या होता है कि हाई कंसंट्रेशन, जहाँ पे बहुत ज़्यादा पार्टिकल हो, बहुत सारे पदार्थ हो, ठीक है, एक जगह पे, और एक जगह पे बहुत कम पदार्थ हो, तो ज़्यादा पदार्थ से कम पदार्थ की ओर जाना क्या कहलाता है? विसरण कहलाता है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि ये क्या होती है, परफ्यूम की बॉटल, यहाँ पे पूरा परफ्यूम भरा हुआ है और जब आप प्रेस करते हैं तो ये बाहर की ओर निकलता है। क्यों निकलता है? क्योंकि अंदर बहुत सारी सांद्रता है और बाहर कम सांद्रता है, ठीक है, तो वो फैल जाता है। तो ये आपको पता है उदाहरण। अब यहाँ पे कुछ और आपको समझाया है, कोशिका झिल्ली से जल का विसरण परासरण कहलाता है। अगर कोशिका झिल्ली से जल का विसरण हो, यानी जल अंदर और बाहर जाए तो उसको क्या कहते हैं? परासरण कहते हैं। ये विसरण था, विसरण से अपोजिट होता है, उल्टा होता है परासरण। अब परासरण में इन्होंने बोला है कि जल के सांद्रता के आधार पर तीन तरीके के आपको चीजें बताई हैं। विलयन की सांद्रता का कोशिका पर प्रकार, जल की सांद्रता के आधार पर विलयन तीन प्रकार के होते हैं, यानी तीन प्रकार के विलयन इन्होंने हमें बताए हैं। वो किस किस तरह के होते हैं? सबसे पहले अल्प परासरण दा, दाबी। अल्प परासरण दाबी क्या होता है? विलयन में कोशिका की अपेक्षा ज़्यादा जल, मतलब एक आपको ऐसा विलयन लेना है, विलयन मतलब सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन क्या होता है? पानी, उसके अंदर कोई चीज़ मिली होती है। तो आपको एक ऐसा विलयन लेना है जहाँ पे क्या होगा, जो सेल होगा वहाँ पे कम पानी होगा, सेल के अंदर, कोशिका के अंदर कम पानी होगा और कोशिका के बाहर क्या है, अधिक पानी होगा, ठीक है। तो कोशिका के बाहर अगर अधिक पानी है, कोशिका में कम पानी है, तो ऐसा, ऐसा जो आपका विलयन है ये क्या कहलाता है? अल्प, अल्प परासरण दाबी कहलाता है, ठीक है। और इसमें ऐसा क्यों होता है? तो इसमें क्या होता है कि बाहर ज़्यादा है, बाहर ज़्यादा है तो अब वो क्या होगा, सेल के अंदर, कोशिका के अंदर चला जाएगा और कोशिका का जो एरिया है, क्षेत्रफल है, वो बढ़ जाएगा, ठीक है, वो मोटा हो जाएगा। जैसे आप देखते हैं किशमिश को पानी में डालते हैं तो क्या होता है, फूल जाती है, उसके अंदर पूरा पानी भर जाता है। अब दूसरा प्रकार क्या होता है, समपरासरण दाबी। समपरासरण दाबी क्या होता है, कोशिका और विलयन में जल की सांद्रता समान हो, मतलब कोई आपको ऐसा लेना है जहां पे सेल के अंदर यानी कोशिका के अंदर और बाहर दोनों में सांद्रता कैसी हो, एक समान हो, तो क्या होगा, तो क्या होगा, कोई भी बदलाव नहीं होगा, जो जैसी कोशिका का जो भी साइज है वो वही बना रहेगा। और तीसरा होता है अति परासरण दाबी। अति परासरण में क्या होगा कि विलयन में कोशिका की अपेक्षा कम, यानी कोशिका के अंदर अधिक जल है और बाहर जो विलयन है उसमें कम है, तो ऐसे में क्या होगा, जो कोशिका है वो सिकुड़ जाएगी, अंदर की तरफ क्या होगा, सिकुड़ जाएगी। अब ये तीनों का एक्सपेरिमेंट करके आपको एक परीक्षण करके दिखाया हुआ है इस डायग्राम में। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं डायग्राम में सबसे पहले आपको क्या दिखाया हुआ है, सबसे पहले आपको दिखाया है समपरासरण। समपरासरण मतलब जिसमें बाहर और कोशिका के अंदर, ये लाल यानी लाल रक्त कोशिका है, रेड ब्लड सेल को डाला हुआ है, ठीक है, विलयन के अंदर, और ये तीन कंटेनर को ले रखा है। पहले में देखिए आप जो सेल है जिसमें अंदर और बाहर सांद्रता क्या है, बराबर है, तो इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा, कोशिका जैसी थी वैसी ही रहेगी। दूसरे में क्या लिया हुआ है, दूसरे में इन्होंने क्या कहा है, अल्प परासरण दाबी, यानी पहला वाला है। तो अल्प परासरण दाबी में क्या होगा, सेल जो होगा वो फूल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बाहर क्या है, ज़्यादा पानी है। और तीसरे में क्या है, अति परासरण, तो अति परासरण में क्या होगा, सिकुड़ जाएगा, ठीक है। तो आपको तीनों कंडीशन समझ में आ गई। अब थोड़ा सा आप देख लीजिए, थोड़ा सा हमें क्या बताना है, थोड़ा सा पादपों के बारे में भी बताया है आपको, मनुष्यों के बारे में, सेल के बारे में बता दिया, कोशिकाओं के बारे में। अब आपको थोड़ा पादपों की कोशिकाओं के बारे में भी बताया है, उसे भी देख लेते हैं। पादपों में प्लाज्मा झिल्ली के अतिरिक्त कोशिका भित्ति भी होती है, यानी कि जो अभी तक हमने देखा वो मानव कोशिकाओं को देखा। मानव कोशिकाओं में क्या था, जो हमारी कोशिका थी उसके बाहर उसके प्रोटेक्शन कौन कर रहा था, प्लाज्मा कर रहा था। लेकिन प्लाज्मा झिल्ली के अलावा जो पादप की कोशिकाएं होती हैं इनका एक और गार्ड होता है, उस गार्ड को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं कोशिका भित्ति, ठीक है। तो इनकी दो प्रोटेक्शन लेयर होती हैं, पहली पादपा झिल्ली और दूसरी, पहली प्लाज्मा झिल्ली सॉरी, और दूसरी क्या होती है, कोशिका भित्ति। तो कोशिका भित्ति भी होती है। पादप कोशिका में परासरण द्वारा पानी की कमी होने पर प्लाज्मा झिल्ली सहित अतिरिक्त आंतरिक पदार्थ संकुचित हो जाते हैं, जिसे जीव द्रव कुंचन कहते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि यहाँ पर जब लॉस होता है वाटर का, यानी पानी बाहर निकलता है, तो ये क्या होता है, पानी बाहर निकल जाता है और ये प्लाज्मा के साथ जो बाकी का ये पूरा मटेरियल है वो एक तरफ संकुचित हो जाता है, ठीक है। प्लाज्मा झिल्ली सहित आंतरिक पदार्थ क्या होते हैं, संकुचित हो जाते हैं। तो पहले ये इस कंडीशन में दिखता है, फिर इस कंडीशन में, और उसके बाद वो संकुचित होकर अंदर ऐसे सिकुड़ जाता है, तो इसको क्या कहते हैं, जीव द्रव कुंचन कहते हैं, ठीक है, जीव द्रव कुंचन कहते हैं। तो ये आपको पूरा समझ में आ गया जीवन इकाई, ठीक है, कि मानव झिल्ली कैसे होती है, पादप झिल्ली कैसे होती है। अब आपसे कुछ प्रश्न पूछे हुए हैं, उनका आपको उत्तर देना है।
यहाँ पे चार प्रश्न पूछे गए हैं आपसे। तो सबसे पहले जो इनके प्रश्न हैं इनके उत्तर मैं आपको बोल के बता दूंगी, आप चाहें तो नोट डाउन कर लें, वरना इनके उत्तर में हाथ से लिखकर और इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे अपलोड करा दूंगी। तो आप टेलीग्राम खोलें, टेलीग्राम पे ऐसे डालें MuDita IAS WaRriors channel का नाम, और ठीक है बच्चों, और वहाँ से जाकर आप उसको ज्वाइन कर लें, वहाँ से पीडीएफ मिल जाएगा आपको सारे वीडियो का, और पीडीएफ से आप आंसर देख के लिख सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पूछा है कोशिका झिल्ली का क्या महत्व है, कोशिका झिल्ली का क्या काम होता है। तो आपको लिखना है कोशिका झिल्ली कोशिका की सबसे बाहरी परत होती है, चाहे तो लिख लें कोशिका झिल्ली कोशिका की सबसे बाहरी पदर, पद, परत होती है। ये केवल विशेष पदार्थों को ही कोशिका के अंदर आने और जाने देती है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं और उदाहरण स्वरूप लिख देंगे O2, CO2 और जल। दूसरा प्रश्न है जीव द्रव कुंचन की चित्र सहित व्याख्या कीजिए। तो मैंने अभी आपको बताया था कि जीव द्रव कुंचन क्या होता है, तो उसे आप लिख लेंगे यहाँ पे। पादप कोशिका में परासरण द्वारा पानी की कमी होने पर प्लाज्मा झिल्ली सहित आंतरिक पदार्थ संकुचित हो जाते हैं। ठीक है, और ये जो आपको पादप वाला डायग्राम दिखाया हुआ है उसको आप बना देंगे। ये जो आपको ग्रीन डायग्राम दिखाया हुआ है चारों इमेज को आप ड्रॉ कर देंगे। इसके बाद तीसरा प्रश्न पूछा है कोशिका का कौन सा भाग पारगम्य होता है। तो कोशिका का कौन सा भाग पारगम्य होता है? कोशिका झिल्ली। ठीक है, कोशिका का कोशिका झिल्ली पारगम्य होता है, वो केवल विशेष पदार्थों को आने और जाने देता है, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं, पारगम्य बोलते हैं। और वो क्या होते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, और जल, तो वो आप लिख देंगे। इसके बाद चौथा प्रश्न है किशमिश और लाल रक्त कोशिका को अल्प परासरण दाबी विलयन में रखने पर उनमें क्या बदलाव होता है। तो उनमें क्या बदलाव होता है, वो फूल जाते हैं। जो ये आपको दूसरा वाला डायग्राम दिखाया गया था, तो इसमें आप बोलोगे कि क्या होगा, जो रक्त कोशिका है वो फूल जाएंगी। और क्यों फूल जाएंगी, क्योंकि क्या होगा, बाहर जो जल की सांद्रता है वो ज़्यादा होगी और अंदर कम होगी, जिसकी वजह से वो फूल जाएगा। और चाहे तो ये वाला डायग्राम भी बनाकर दिखा सकते हैं। तो ये आंसर मैंने बताया, आप चाहे नोट कर लें और चाहे तो टेलीग्राम से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर लें और वहां से देखकर लिख लें। कैसा लगा आपको ज़रूर बताएं बच्चों, कोई भी दिक्कत हो तो वो पूछ लें कमेंट बॉक्स में। Thank you so much for watching.